आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ All but one of the falling bones are found in the human appendicular skeleton खिलिग the exception उचह गया है कि यहां पे सारे bones यो है वो appendicular यानि की appendages में पाए जाते है appendages क्या होता है तो legs और arms को हम लोग appendages के नाम से जाते है लेकन ऐसा एक है जो कि legs और arm में नहीं पाया जाता है उसी को हमें चूज करना है दो फर्स्ट है finger bones तो fingers जो है वो हमारे arms में यानि की hands में भी पाये जाते है और toes में ही पाये जाते है इसलिए यह यह इन में count होता है where next है upper arm और upper arm जो है उसको हम लोग humerus के नाम से जाते है and humerus में appendages में count होता है where next है जो कि jaw bone है jaw bone जो होता है यह skull bone का formation होता है जो कि हमें cheering में या फिर peaking में help करते हैं तो इसलिए ये हमारे appendicular bones में count नहीं होते हैं तो इसलिए हमारा correct answer भी यहाँ पर jaw bone हो जाएगा वही next है जो कि ankle bones बोला गया है और ankles जो होते हैं वो भी हमारे legs में होते हैं जो कि lower part of the legs होते हैं जैसे कि हम लोग toe को move कर पाते हैं तो इसलिए हमारा जो correct option होगा जो कि appendicular count नहीं होता है वो हो जाएगा हैं आपे jaw bone Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubt net आप या whatsapp कीजिए अपने doubts आच चार्सो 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 पर